नमस्कार साथियों, ये सभी क्लासें आपकी आपकी UPSC और आपकी स्टेट PCS एग्जाम को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और देखिए, जब स्टेट PCS कहा जाता है ना, तो सिविल सर्विस की तरह आप देखते होंगे कि आपके राज्यों में भी PCS का एग्जाम होता है। जैसे यूपी PCS हो गया, बिहार PCS हो गया, छत्तीसगढ़ PCS, राजस्थान PCS, उत्तराखंड PCS या MPPSC मध्य प्रदेश PCS. और आप लोगों के दिमाग में एक सवाल आता रहता है, वैसे मुझे लगता है कि आना तो नहीं चाहिए, क्योंकि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसका सिलेबस और उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखते ही होंगे। अगर नहीं देखते हैं तो आप लोग याद रखिएगा, उन्हें देखा करिएगा, उन्हें समझा करिएगा और पढ़ने की पूरी कोशिश भी किया करिएगा, ठीक है। और इससे क्या रहता है कि आपको मालूम चल जाता है कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और दूसरी बात ये भी याद रखिएगा, अभी तक हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं, मध्यकालीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं, आधुनिक भारत का इतिहास कवर हो जाएगा इस क्लास के बाद कंप्लीट, ठीक है। और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि जो आज़ादी मिली हमें, उसके बाद हमारे देश में तरह तरह की समस्याएं थी, देसी रियासतों को एक करने की, तो उस पर एक ओवरव्यू लिया हुआ था, बात की हुई थी हम लोगों ने, ठीक है। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, जिसका नाम, नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो प्रीलिम्स का आपका सिलेबस है ना, वो सभी क्लासें आप लोगों को यहीं मिल जाएंगी, तो यहाँ जाकर आराम से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। फिर चाहे वो इतिहास की हो, संविधान की हो, या आप देखिए भूगोल की हो, अर्थव्यवस्था की हो, विज्ञान की हो, ये आपकी घटनाएं हो गई और एक सन जुड़ा हुआ है डेट। और इस तरह के क्वेश्चंस तो आप देखते हैं कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। ये आधुनिक भारत की डेट है 20 मई चौदह सौ अंठानवे। कब? चौदह सौ अंठानवे। वास्को डी गामा ने भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत एवं यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग की खोज की थी। ये कौन सी डेट है? 20 मई चौदह सौ अंठानवे। अब देखिए 1948 यहां लिख गया है, तो कई बार क्या हो जाता है कि मिसप्रिंट हो जाता है, गलत गलती से छप जाता है। तो आप लोग अगर मालूम रहा करें, अगर मुझसे छूट जाता है, गलती हो जाती है, तो आप लोग सुधार के लिख दिया करिएगा यहाँ, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि भारत की खोज किसने की थी, और नीचे ऑप्शन में दे देता है वास्को डी गामा। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए भारत आने वाले समुद्री रास्ते की खोज की थी किसने? वास्को डी गामा ने। भारत तो बहुत पहले से बना हुआ है, आप समझ रहे हैं? लेकिन फिर भी क्या करें, आयोग जो है आपके इसी को सही आंसर मान लेते हैं, तो इसे भी ध्यान में रखा करिएगा। आप देखेंगे 1503 में पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली थी। 1505 में फ्रांसीसी फ्रांसिस्को दा अल्मेडा भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया था। कौन? फ्रांसिस्को दा अल्मेडा, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे कि उन्नीस सौ पा-, 1909 में अल्फांसो दा अल्बुकर्क भारत में पुर्तगालियों का वायसराय बना। 1510 में आप देखेंगे अल्बुकर्क ने बीजापुर की यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीता, और गोवा आज भी चर्चा में बना रहता है, आप सभी जानते हैं, घूमने भी जाते होंगे। 1596 में कार्नेलिस हसवान, हसमान भारत आने वाले वाला प्रथम डच नागरिक था ये। और सन 1600 में लंदन में महारानी एलिजाबेथ द्वारा अपने भाई जॉर्ज अल अर्ल ऑफ कम्बरलैंड और सर जॉन हॉर्ट की ईस्ट इंडिया कंपनी, इसे आप देखिए the governor and company of London trading into the East Indies को भारत से व्यापार करने के लिए अधिकार पत्र प्रदान किया गया था। और इसी कंपनी ने आप देखिए हमारे ऊपर लंबे समय तक आप देखिए शासन किया। क्या किया? शासन किया। फिर आप देखेंगे 1602 में Dutch universal, universal United East India company की स्थापना 13 वर्षों में ही हॉलैंड के एशिया व्यापार में असाधारण वृद्धि। और आप देखेंगे 1608 में अहमदनगर पर मलिक अंबर का पुनः अधिकार हो जाता है और इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का पत्र लेकर विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में भारत आता है और 3 साल तक उसके दरबार में रहता है और 1612 में वापस इंग्लैंड लौटकर भारत यात्रा का विवरण लिखता है ये। और आप देखिए पहले हमारे यहाँ से उल्टा निर्यात होता था, हम लोग खरीदते नहीं थे, आप समझ रहे हैं। आजकल आप देखिए लूट ले गए पूरा। 1609 में पुलिक, पुलीकट में डच फैक्ट्री स्थापित होती है और आप देखेंगे कि 1611 में मसूलीपट्टनम में अंग्रेज फैक्ट्री स्थापित होती है, जहां नूर जहां से विवाह हुआ था जहांगीर का। और 1611 में 1615 में मेवाड़ पर जहांगीर का अधिकार हो जाता है और इंग्लैंड के शासक जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में सर थॉमस रो जहांगीर के दरबार में आया। 1627 में आप देखेंगे जहांगीर की मृत्यु हो जाती है उन-, 29 अक्टूबर को और जुन्नार पूना के निकट शिवनेरी के, के किले में शिवाजी का जन्म होता है 20 अप्रैल को। फिर आप देखेंगे कि 1632 में बीजापुर पर मुगल आक्रमण और पुर्तगालियों के विरुद्ध सैन्य अभियान हुगली में उनकी बस्ती नष्ट होती है। 1634 में आप देखेंगे अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार करने का फरमान मिलता है और महाबत खां की मृत्यु होती है 1634 में। सोलह सौ उनतालीस में अंग्रेजों द्वारा मद्रास में सेंट जॉर्ज फोर्ट की आधारशिला रखी दक्षिण भारत में।
सोलह सौ छप्पन में आप देखेंगे शिवाजी का जावली पर आधिपत्य होता है, अधिकार होता है। सोलह सौ उनसठ में आप देखेंगे दारा को मृत्युदंड दिया जाता है और शिवाजी के हाथों अफजल खां की मृत्यु होती है। सोलह सौ साठ में आप देखेंगे मीर जुमला बंगाल का सूबेदार नियुक्त होता है और शिवाजी के द्वारा दक्षिण कर्नाटक क्षेत्र में चारों ओर हमले होते हैं। सोलह सौ इकसठ में देखेंगे मुराद की हत्या होती है। पुर्तगालियों द्वारा इस शर्त पर बंबई अंग्रेजों को हस्तांतरित की गई कि वे डचों को इस क्षेत्र में व्यापार से बाहर खदेड़ने में इनका साथ देंगे। फिर आप देखेंगे सोलह सौ बासठ में मीर जुमला का असम अभियान होता है और सोलह सौ तिरसठ में मीर जुमला की मौत हो जाती है और शाइस्ता खां बंगाल का सूबेदार नियुक्त होता है। ये डेटे आप लोग दो से चार बार पढ़िएगा और आराम से कुछ याद हो जाएंगी, पहली बार में ही रटना शुरू मत कर दीजिएगा। देखिए सीधी सी बात याद रखिए, जब भी कोई पुस्तक आप लोग पढ़ते हैं तो पहली बार मुझे लगता है कि उसे नॉर्मल पढ़ लिया करिएगा, बहुत सारे फैक्ट आप देखिए याद हो जाएंगे। और आप देखिए एक से दो बार आप नॉर्मल पढ़ेंगे बड़े ध्यान से तो बहुत कुछ समझ में आ जाएगा आपको। और बाद में क्या किया करिएगा, बाद में जो पॉइंट रह जाते हैं उन्हें रट्टा मार लिया करिएगा, दुनिया करती है वो रटने का काम। सोलह सौ चौंसठ में आप देखेंगे शिवाजी का सूरत पर आक्रमण होता है और स्थानीय पुर्तगाली उपनिवेश द्वारा शिवाजी को वार्षिक नजराना देना स्वीकार किया जाता है। फिर आप देखेंगे फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है सोलह सौ चौंसठ में। सोलह सौ पैंसठ में राजा जयसिंह के हाथों शिवाजी की पराजय होती है और मुगलों के साथ शिवाजी की पुरंदर की संधि होती है। सोलह सौ छियासठ आता है और शाहजहां की मौत हो जाती है और मुगल दरबार में शिवाजी बंदी बनते हैं और नजरबंदी से इनकी मुक्ति हो जाती है। सोलह सौ अड़सठ में आप देखेंगे औरंगजेब द्वारा हिंदुओं के विरुद्ध नए आदेश आते हैं और ईस्ट इंडिया कंपनी का पूर्ण अधिकार हो जाता है। और आप लोगों को एक और बात मालूम होगी, आज भी आप देखिए औरंगजेब की जो नीतियां रही हैं उसके कारण हमारे देश में हिंदू मुस्लिमों में बनती नहीं है, खाई बनी हुई है। सोलह सौ उनहत्तर में मथुरा में जाट सरदार गोकुल सिंह का विद्रोह होता है, बंबई पर अंग्रेज कंपनी का पूर्ण अधिकार होता है। सोलह सौ सत्तर में आप देखेंगे शिवाजी का सूरत पर दूसरा आक्रमण होता है। सोलह सौ इकहत्तर में छतबा छत्रसाल के नेतृत्व में बुंदेलों का विद्रोह होता है। सोलह सौ बहत्तर में आप देखेंगे अफरीदी तथा सतनामी विद्रोह और दम लोहेन के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने श्रीलंका में त्रिंकोमाली और चेन्नई के निकट सेंट टॉम पर अधिकार किया और कुछ समय के पश्चात डचों ने फ्रांसीसियों से दोनों स्थानों को छीन भी लिया। और फिर आप देखेंगे सोलह सौ तिहत्तर में शिवाजी का सूरत पर तीसरा आक्रमण होता है और हिंदी कवि घनानंद का जन्म होता है सोलह सौ तिहत्तर में। फिर आप देखेंगे सोलह सौ चौहत्तर आता है और फ्रांसीसी कप्तान फ्रांसिस मार्टिन के द्वारा पांडिचेरी की स्थापना होती है और शिवाजी का राज्याभिषेक होता है रायगढ़ में और छत्रपति की उपाधि इन्हें मिलती है, स्वराज की स्थापना भी होती है। ठीक है, फिर 1675 में सिख गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब द्वारा मृत्यु दंड दिया जाता है। एक क्वेश्चन कई बार वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि तेग जो सिख गुरु थे तेग बहादुर, इन्हें किसने मृत्यु दंड दिया था? औरंगजेब ने, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि 1677 में कर्नाटक में शिवाजी की विजय होती है। सोलह में औरंगजेब द्वारा जजिया कर पुनः आरोपित किया जाता है, यानी कि लगाया जाता है, मारवाड़ अभियान किया जाता है। 1680 में शिवाजी की मृत्यु होती है और आप देखेंगे संभाजी पेशवा बनते हैं। 1685 में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्य व्यापार कार्यालय सूरत से बंबई आ जाता है, स्थानांतरित कर दिया जाता है। 1686 में औरंगजेब का बीजापुर पर अधिकार होता है और सोलह में गोलकुंडा मुगल साम्राज्य में सम्मिलित हो जाता है। अंग्रेज कंपनी द्वारा औरंगजेब के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की जाती है। अट्ठा सोलह सौ नवासी में औरंगजेब द्वारा संभाजी को प्राण दंड और राजा राम सत्तारूढ़ होते हैं, साहू को बंदी बना लिया जाता है। कब? सोलह सौ नवासी में। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और उसके बाद आप देखेंगे सत्रह सौ सन सत्रह सौ में संभाजी के छोटे भाई राजाराम की मृत्यु होती है और ताराबाई के संरक्षण में शिवाजी तृतीय राजाराम का पुत्र गद्दी पर बैठता है। 1602 में, कब? 1602 में आप देखेंगे कि इंग्लैंड में रानी एन एन गद्दी पर बैठी और गॉडो गो डॉल्फिन के हस्तक्षेप से पुरानी और नई कंपनियों को एकीकरण नई ईस्ट इंडिया कंपनी की उदय होता है। 1703 में मराठों का बरार पर आक्रमण होता है। 1706 में मराठों का गुजरात पर आक्रमण होता है और बड़ौदा ध्वस्त होता है। 1707 में आप देखेंगे औरंगजेब की मौत हो जाती है। बहादुर शाह प्रथम ये राजकुमार मोहम्मद मुअज्जम मुगल सम्राट बनता है। साहू मुक्त हो जाते हैं, फ्री हो जाते हैं। ताराबाई और साहू समर्थकों के मध्य खेड़ा का युद्ध होता है और मराठा राज्य दो भागों में विभक्त होता है। सतारा में साहू का राज्य और कोल्हापुर में ताराबाई या शिवाजी तृतीय का राज्य स्थापित होता है। पेशवा बालाजी विश्वनाथ साहू के साथ होते हैं। ये 1707 की घटना है। 1718 में आप देखेंगे साहू जी का, साहू का राज्याभिषेक छत्रपति के रूप में होता है और बालाजी विश्वनाथ को सेना करते की उपाधि दी जाती है। सिखों के अंतिम गुरु गोविंद सिंह की डेथ भी इसी साल 1708 में होती है नांदेड़ में। आप देखेंगे कि 1712 में बहादुर शाह प्रथम की मृत्यु होती है और जहांदार शाह उत्तराधिकारी बनता है। 1713 में जहांदार शाह की हत्या होती है और सैयद बंधुओं की मदद से फर्रुखसियर सिंहासन पर बैठता है। 1774 में बालाजी विश्वनाथ की पेशवा के पद पर पदोन्नति होती है। हुसैन अली दक्षिण का सूबेदार बनता है और हुसैन अली को की मराठों से संधि होती है।
उसके बाद आप देखेंगे कि 1715 में सिख नेता बंदा बहादुर को प्राण दंड दिया जाता है। 1717 में ईस्ट इंडिया कंपनी को बादशाह फर्रुखसियर का स्वतंत्र व्यापार ड्यूटी फ्री फरमान होता है और कलकत्ता के निकट सैंतीस गाँव को खरीदने का अधिकार भी दे दिया जाता है। 1719 में फर्रुखसियर की हत्या हो जाती है और मोहम्मद शाह रोशन अख्तर गद्दी पर बैठता है। दो अल्पकालिक शासकों रफी उद उद्दौला और रफी उद दर्जात की मृत्यु को के उपरांत और मुगल सम्राट द्वारा मराठों को सनद प्रदान कर चौथ और सरदेशमुखी वसूलने का अधिकार दे दिया जाता है और दक्कन के छह सूबों को स्वराज प्रदान किया जाता है। उसके बाद आप देखेंगे 1720 में बाजीराव प्रथम पेशवा बनते हैं और सैयद बंधुओं का अंत होता है, मराठों का उत्तरी अभियान प्रारंभ होता है इस दिन। और 1723 में आप देखेंगे शिवाजी के गुरु समर्थ रामदास की मृत्यु होती है और पेशवा का मालवा पर आक्रमण होता है। 1724 में सादत खां अवध का सूबेदार नियुक्त होता है और दक्षिण में निजाम स्वतंत्र होता है। 1731 में गॉटनबर्ग में सम्राट फ्रेडरिक द्वारा स्वीडिश ईस्ट इंडिया का गठन होता है। 1735 में मुगल बादशाह द्वारा पेशवा बाजीराव प्रथम को मालवा के शासक के रूप में स्वीकृति मिलती है। सत्रह से 40 में दिल्ली पर नादिर शाह का आक्रमण होता है और कोहिनूर हीरा और तख्त ताउस नादिर शाह के कब्जे में जाता है और खुरासान में नादिर शाह ही, ही की उसके ही सेनापतियों द्वारा सेनापतियों के द्वारा हत्या कर दी जाती है। जो आप लोग सुनते हैं ना, कोहिनूर का हीरा यही ले गया, समझ रहे हैं आप लोग। और 1740 में सरफराज खां की हत्या कर अली वर्दी खां बंगाल का नवाब बनता है और बालाजी बाजीराव पेशवा बनते हैं। अर्काट पर मराठों का आक्रमण होता है इस दिन, ठीक है। और उन्नीस सौ सत्रह सौ बयालीस में बंगाल पर मराठों का आक्रमण होता है। डुप्ली पौंडीचेरी का गवर्नर नियुक्त होता है इसी साल। 1744 में आप देखेंगे यूरोप में फ्रांस यूरोप में फ्रांस और तथा इंग्लैंड के बीच युद्ध आरंभ होता है। दोनों के विभिन्न उपनिवेशों में तनाव और संघर्ष शुरू होता है। 1746 से 48 के बीच प्रथम कर्नाटक आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध होता है। 1745 में रोहिलखंड रोहिल्लों के अधिकार में होता है। उन्नीस सत्रह सौ छिहत्तर छियालीस में ला बोर्दने के नेतृत्व में फ्रांसीसियों का चेन्नई पर अधिकार होता है। सत्रह में अहमद शाह अब्दाली का भारत पर आगमन होता है। 1748 में हैदराबाद के निजाम आसफ जाह की मौत होती है और पुत्र नासिर जंग और मुजफ्फर जंग में सत्ता के लिए संघर्ष होता है और संघर्ष के कारण निजाम का प्रभाव छीन होता है और गद्दी के लिए कर्नाटक के नवाब चंदा साहब और नवाब अनवरुद्दीन के बीच संघर्ष होता है। 1748 से इक्यावन के बीच अहमद शाह अब्दाली का अफगानिस्तान और पंजाब पर अधिकार होता है। मोहम्मद शाह की मृत्यु के पश्चात अहमद शाह मुगल बादशाह बनता है। ये 1748 की बात है। सत्रह सौ उनचास में आप देखेंगे यूरोप में ब्रिटिश और फ्रांसीसियों के बीच एक्स ला सापेल की संधि होती है और भारत में अंग्रेजों, अंग्रेजी और फ्रांसीसियों कंपनियों में युद्ध विराम होता है और फ्रांसीसियों द्वारा चेन्नई अंग्रेजों को वापस दे दिया जाता है और साहू, महाराजा साहू की मृत्यु होती है और राम राज की छत्रपति के रूप में, राजा राम या रामराज की छत्री के रूप में, छत्रपति के रूप में राज्याभिषेक होता है। 1750 से चौवन के बीच आप देखेंगे द्वितीय कर्नाटक युद्ध होता है और डुप्ले की सहायता से चंदा साहेब की अनुरुद्दीन पर विजय होती है और हैदराबाद की निजामत मुजफ्फर जंग को दिलाने के लिए चंदा साहब और डुप्ले का नासिर जंग पर सम्मिलित हमला होता है और नासिर जंग को 600 सैनिकों की सहायता कर होती है और आप देखिए कर्नाटक की गद्दी के लिए मोहम्मद अली को भी अंग्रेज मदद करते हैं। सत्रह सौ इक्यानवे में अर्काट के किले पर रॉबर्ट क्लाइव का अधिकार होता है और जिसे फ्रांसीसी तिरुचन्नापल्ली से हटे और मुजफ्फर जंग की मृत्यु होती है और सलावत जंग निजाम बनता है। अली वर्दी खां की मराठों से संधि होती है। सत्रह सौ चौवन में आप देखेंगे डोपली, डुप्ले फ्रांस वापस जाता है। गोडियू नया फ्रांसीसी डायरेक्टर जनरल बनता है और गोडियू तथा अंग्रेज गवर्नर सैंडर्स के बीच संधि होती है। दोनों का भारतीय रियासतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करने का निर्णय होता है और फ्रांसीसियों द्वारा अंग्रेज समर्थित मोहम्मद अली कर्नाटक का नवाब स्वीकृत होता है। आलमगीर द्वितीय मुगल बादशाह बनता है। सत्रह सौ छिहत्तर में आप देखेंगे अली वर्दी खां की मृत्यु होती है और सिराजुद्दौला बंगाल की गद्दी पर आसीन होता है। कलकत्ता पर अधिकार होता है और तीसरा कर्नाटक युद्ध भी होता है। सत्रह सौ सत्तावन में आप देखेंगे प्लासी का युद्ध होता है ते-, तेईस जून को। इसमें अंग्रेजों द्वारा सिराजुद्दौला पराजित होता है। मीर जफर नवाब बनाया जाता है। अट्ठाईस जून को अंग्रेजों का कलकत्ता पर पुनः अधिकार हो जाता है और आप देखेंगे और सिराजुद्दौला की को मृत्युदंड दिया जाता है और दो जुलाई को अंग्रेजों का राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित होता है। यहीं से आप देखिए इनके हाथों में सत्ता भारत की आनी शुरू हो जाती है। और सत्रह सौ अंठावन में फ्रांसीसी गवर्नर लाली का भारत आगमन होता है और अंग्रेजों के विरुद्ध अभियान आरंभ होता है। फोर्ट सेंट, फोर्ट सेंट डेविड पर कब्जा होता है। पंजाब पर मराठों का अधिकार होता है। सत्रह सौ उनसठ में बंगाल में अंग्रेजों द्वारा डच पराजित होते हैं और बीदर का युद्ध होता है। गाजी उद्दीन द्वारा आलमगीर द्वितीय की हत्या होती है और शाह आलम द्वितीय बादशाह बनता है। सत्रह सौ साठ में आप देखेंगे बांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों के हाथों फ्रांसीसी पराजित होते हैं। रॉबर्ट क्लाइव इंग्लैंड वापस जाता है और मीर कासिम बंगाल का, मीर कासिम बंगाल का गवर्नर बनता है। ठीक है, और 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत का तृतीय युद्ध होता है 14 जनवरी को। इसमें मराठे पराजित होते हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पूछता हूँ, आप बताइए कि पानीपत का पहला युद्ध और पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ और किस किस के बीच हुआ? सर्च करिए, और आपके पास गूगल बाबा तो हैं ही मदद के लिए, आपकी किताबें भी हैं और पीछे पढ़ा भी चुका हूँ सब कुछ, तो देखिएगा। और फ्रांसीसियों द्वारा पौंडीचेरी अंग्रेजों को समर्पित कर दिया जाता है। पेशवा बाजीराव की डेथ हो जाती है। माधवराव सिंहासन रूढ़ होते हैं। हैदर अली मैसूर का नवाब बनता है। अवध का नवाब शुजाउद्दौला वजीर बनता है। ये कब की घटना है? ये सभी घटना आप देखेंगे 1761 की है, ठीक है। और उसके बाद देखेंगे सत्रह सौ बासठ। सत्रह सौ बासठ में क्या होता है? माधव राव के सिंहासन रूढ़ होने के उपरांत रघुनाथ राव द्वारा निजाम से मदद की मांग होती है और सत्रह में अंग्रेजों द्वारा पांडिचेरी फ्रांसीसियों को वापस किया जाता है। बंगाल बिहार पर मीर कासिम का अधिकार समाप्त हो जाता है और मीर कासिम निष्कासित होता है, मीर जाफर पुनः नवाब बनता है और रघुनाथ राव का सत्ता पर कब्जा होता है, माधव राव बंदी बना ली जाती है। यहाँ से आप देखिए अंग्रेज जिसे चाह रहे हैं उसे शासक बना दे रहे हैं। सत्रह में एक और ये निर्णायक लड़ाई होती है, बक्सर का युद्ध होता है। शाह आलम, शुजाउद्दौला और मीर कासिम की संयुक्त सेनाएं अंग्रेज अंग्रेजों से पराजित होती हैं। सत्रह सौ पैंसठ में रॉबर्ट क्लाइव दूसरी बार पुनः बंगाल का गवर्नर बनकर आता है और शुजाउद्दौला, शाह आलम और ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य इलाहाबाद की संधि होती है और शाह आलम से बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवान ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दी जाती है और मीर जाफर की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और सत्रह सौ छियासठ में आप देखें निजाम ने उत्तरी सरकार क्षेत्र अंग्रेजों को दिया और सत्रह सौ सड़सठ में आप देखें रॉबर्ट क्लाइव इंग्लैंड वापस गया और वेरेलस्ट बंगाल का गवर्नर बना। और सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच प्रथम मैसूर युद्ध होता है और अंग्रेजों ने अप, अपमानजनक शर्तों पर हैदर अली से संधि की और हैदर अली का चेन्नई में अभियान होता है। फिर आप देखेंगे सत्रह सौ उनहत्तर में निजाम और मराठों के साथ अंग्रेजों की चेन्नई में संधि होती है। सत्रह सौ सत्तर में बंगाल में भीषण अकाल पड़ता है और पेरिस में दिवालिया हो जाने के कारण फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी भंग हो जाती है। और सत्रह सौ इकहत्तर में आप देखेंगे मराठों का हैदर अली पर आक्रमण होता है और दिल्ली पर मराठों का कब्जा होता है और शाह आलम को अंग्रेजों के बंधन से मुक्ति मिलती है। फिर आता है सत्रह सौ बहत्तर, वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर नियुक्त होता है। मराठों का रोहिलखंड पर आक्रमण होता है और भारतीय मामलों के लिए ब्रिटिश संसद की दो संसदीय समितियों का गठन होता है। पेशवा माधवराव की मौत होती है और नारायण राव पेशवा बनता है और यह शीघ्र ही इसकी मृत्यु होती है। अवध के नवाब और रोहिल्ला रोहिल्लों का मराठों के विरुद्ध समझौता होता है। ये सब कब होता है? सत्रह सौ बहत्तर में होता है, ठीक है, सत्रह सौ बहत्तर की घटना है।
फिर आप देखेंगे सत्रह सौ बहत्तर में ही कंपनी द्वारा द्वैत शासन की समाप्ति की और खुले दीवान का कार्य अपने हाथों में लेने की घोषणा होती है। और सत्रह सौ बहत्तर से तेरह अठारह सौ तैंतीस के बीच राजा राम मोहन राय का जीवन काल रहता है। ठीक है, अब आपका सत्रह सौ तिहत्तर आता है और इसमें ब्रिटिश संसद द्वारा जो रेगुलेटिंग एक्ट था ये पारित होता है। और आप देखें कंपनी पर संसद का आंशिक नियंत्रण हो जाता है। चेन्नई और बम्बई प्रेसिडेंसियों पर कलकत्ता प्रेसिडेंसी का आंशिक नियंत्रण होता है। रघुनाथ राव पेशवा बनते हैं। अंग्रेजों और अवध के नवाब के बीच रोहिलखंड पर संयुक्त रूप से चढ़ाई का समझौता होता है। और फिर आप देखेंगे सत्रह सौ चौहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है और कलकत्ता में पहले उच्चतम न्यायालय की स्थापना होती है। नारायण नारायण राव पेशवा बनते हैं। ठीक है, सत्रह सौ पचहत्तर ईस्ट इंडिया कंपनी और अवध के वजीर आसफुल्लाह के बीच एक दूसरे के विरुद्ध कार्रवाई न करने की मैत्री संधि होती है। नवाब ने अंग्रेजों से सैन्य सहायता लेने के बदले दो लाख साठ हजार रुपये प्रतिमाह देना स्वीकार किया। और आप देखेंगे कि नंद कुमार पर मुकदमा और मृत्युदंड होती है छह मई को। रघुनाथ राव और अंग्रेजों के बीच सूरत की संधि होती है। सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी के बीच प्रथम आंग्ला आंग्ल मराठा युद्ध होता है आपका। सत्रह सौ छिहत्तर में अंग्रेजों और कर्नल ऑप्टन और मराठों मराठों रघुनाथ राव के विरोधियों के बीच पुरंदर की संधि होती है। सत्रह सौ सतहत्तर में सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह वीर कुंवर सिंह का जन्म होता है। और सत्रह सौ अठहत्तर में यूरोप में अंग्रेज फ्रांस युद्ध होता है। भारत में फ्रांसीसी उपनिवेश पर अंग्रेजों का अधिकार होता है। और सत्रह सौ उन्यासी में मराठों और अंग्रेजों के बीच बड़गांव समझौता होता है। मराठों ने सत्रह सौ तिहत्तर में खोए हुए क्षेत्र पुनः प्राप्त किए। हैदर अली और हैदराबाद के निजाम और आप देखिए मराठों मराठे अंग्रेजों के विरोध करने को एकजुट होते हैं। और सत्रह सौ अस्सी में कैप्टन पोहम के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी का ग्वालियर पर अधिकार होता है। द्वितीय मैसूर युद्ध प्रारंभ होता है। हैदर अली द्वारा कर्नाटक ध्वस्त होता है और महाराजा रणजीत सिंह का जन्म होता है और जेम्स हिक्की द्वारा बंगाल गजट प्रकाश का प्रकाशन होता है। ये सत्रह सौ अस्सी की घटना है। और सत्रह सौ इक्यासी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनारस के राजा चेत सिंह को गद्दी से हटाया। पोर्टोनोवा में हैदर अली पराजित होते हैं। रेगुलेटिंग एक्ट में संशोधन होता है। वारेन हेस्टिंग्स द्वारा कलकत्ता मदरसा की स्थापना होती है और बंगाल में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना होती है। ये सत्रह सौ इक्यासी की घटनाएं हो गई आपकी।
फिर आप देखेंगे सत्रह सौ बयासी अंग्रेज मराठा और हैदर अली के बीच सालबाई की संधि होती है, हैदर अली की मृत्यु होती है और बंगाल की खाड़ी में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच नौसैनिक युद्ध होता है। अंग्रेजों की मदद से आसफ उद्दौला द्वारा अवध की बेगमों से धन उगाही होती है। सत्रह सौ बानवे से उन्नीस सौ, सत्रह सौ बानवे से निन्यानवे तक टीपू सुल्तान मैसूर का शासक बनता है। सत्रह सौ तिरासी में फाक्स का india बिल ब्रिटिश संसद में अस्वीकृत होता है। सत्रह सौ चौरासी में टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि होती है और द्वितीय मैसूर युद्ध की समाप्ति होती है। भारतीय मामलों के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना हेतु पीट का पीट का india एक्ट ब्रिटिश संसद में पारित होता है और एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना होती है। और आप देखेंगे सत्रह सौ पचासी में वारेन हेस्टिंग का त्यागपत्र होता है। पंजाब में सिखों का आधिपत्य और दिल्ली पर महादजी सिंधिया का अधिकार होता है। सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ छियासी से आप देखेंगे तिरानवे तक लॉर्ड कॉर्नवालिस भारत बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है और गवर्नर जनरल को अपने परिषद के निर्णय को निरस्त करने की व्यवस्था होती है। और सत्रह सौ सतासी में टीपू सुल्तान ने पेरिस और कुस्तुन कुस्तुनतुनिया में दूत भेजा। मराठा निजाम और टीपू के बीच संधि होती है। मराठा लाभान्वित होते हैं और विलियम विलबरफोर्स द्वारा दास्ता विरोधी लीग की स्थापना होती है। सत्रह सौ अठासी में आप देखें गुलाम कादिर रोहिल्ला का दिल्ली पर कब्जा होता है। गुलाम कादिर खान द्वारा शाह आलम द्वितीय को नेतहीन बनाया गया और सत्रह सौ अठासी से लेकर उन्नीस सौ पचहत्तर वॉरेन हेस्टिंग पर महाभियोग चलता है। ये आप देखें कब की बात है, सत्रह सौ अठासी की बात है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और सत्रह सौ पंचानवे तक होगा इसमें, देखिए उन्नीस सौ पचहत्तर तो आप समझ रहे हैं, इस तरह की डेटें कई बार गलत हो जाती हैं। सत्रह सौ नवासी से लेकर नब्बे के बीच टीपू सुल्तान का श्रवण त्रावणकोर पर अधिकार होता है। सत्रह सौ नवासी से अठारह सौ दो के बीच मराठों पर का दिल्ली पर अधिकार होता है। सत्रह सौ नब्बे से बानवे में तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है, टीपू सुल्तान अंग्रेज मराठों की संयुक्त सेना के बीच। सत्रह सौ बानवे में आप देखेंगे श्री रंगपट्टनम की संधि के साथ में तृतीय मैसूर युद्ध समाप्त होता है। पंजाब में रंजीत सिंह के सुकर चकिया चकिया मिसल के मुखिया और जोनाथन डंकन द्वारा वाराणसी में राजकीय संस्कृत विश्वविद्यालय और बाद में संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। सत्रह सौ तिरानवे से अंठानवे के बीच आप देखें बंगाल के governor general sir John Shore का कार्यकाल आता है और सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल में भू राजस्व का स्थायी बंदोबस्त होता है और ब्रिटिश संसद द्वारा भारत में युद्ध नियंत्रण विधेयक आप देखेंगे आता है। और विधेयक कहने का मतलब आप देखिए, विधेयक और कानून इन दोनों में अंतर इतना रहता है कि आप देखते हैं हमारे देश में अभी वर्तमान में देख लीजिए, जब आपकी लोकसभा राज्यसभा में आता है तो उसे विधेयक कहते हैं, जो भी प्रस्ताव आता है। और जैसे ही आप देखें कि विधेयक पारित होता है तो वो कानून बन जाता है। ये पारित हो गया था। पौंडीचेरी पर अंग्रेजों का अधिकार और कंपनियों के चार्टर का नवीनीकरण होता है। सत्रह सौ चौरानवे में पूना में महादजी सिंधिया सिंधे की सिंधे की डेथ होती है। सत्रह सौ पंचानवे में खरदा के युद्ध में निजाम का मराठों के समक्ष समर्पण होता है। इंदौर की रानी अहिल्याबाई होलकर का डेथ होती है और जोनाथन डंकन बंबई का गवर्नर नियुक्त होता है। सत्रह सौ छियानवे में पेशवा माधवराव नारायण की मृत्यु होती है। बाजीराव द्वितीय पेशवा नियुक्त होते हैं। अंग्रेजों द्वारा श्रीलंका को डचों से मुक्त कराया जाता है। सत्रह सौ संतानवे में अहमद शाह अब्दाली के पोते जमान शाह का पंजाब पर आक्रमण होता है। लाहौर पर अधिकार होता है। अवध में नवाब आसफ उल्लाह की मृत्यु होती है और वजीर अली नए नवाब अवध के बनते हैं और श्रीरंगपट्टनम में साठ फ्रांसीसियों द्वारा जैकोबिन क्लब की स्थापना होती है। और आप देखेंगे सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच लॉर्ड वेलेजली बंगाल का गवर्नर बनता है। सत्रह सौ अंठानवे में आप देखेंगे सादत अली अवध का नवाब बनता है। निजाम द्वारा सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए जाते हैं। टीपू सुल्तान के विरुद्ध अंग्रेज और पेशवा और निजाम में एकता टीपू ने फ्रांसीसी उपनिवेश मॉरिशस को दूत भेजा। नेपोलियन बोनापार्ट का मिस्र अभियान होता है इसी समय। सत्रह सौ निन्यानवे में नेपोलियन बोनापार्ट के काहिरा से लिखे पत्र में टीपू सुल्तान को अंग्रेजों से मुक्ति दिलाने का आश्वासन दिया जाता है और चौथे मैसूर युद्ध में टीपू की मौत हो जाती है। मैसूर विभाजन हो जाता है और मैसूर राज्य का अल्पवयस्क चिक्का कृष्णराज को सौंपा गया और जमान साहब द्वारा रंजीत सिंह लाहौर का सूबेदार नियुक्त होता है और मेलकम के नेतृत्व में अंग्रेज दूतमंडल ईरान पहुंचा और विलियम केरी के द्वारा सैरा सेरामपुर में बैप्टिस्ट मिशन स्थापित होता है। फिर 1602 आता है, पेशवा और अंग्रेजों के बीच बसीन की संधि होती है और अंग्रेजों द्वारा पेशवा पुनः पूना की संधि के अधि, अधि पर गद्दी पर अधिष्ठापित होते हैं। 1803 में द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है 1803 से 5 के बीच। मराठों की पराजय होती है, अलीगढ़ पर अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है और भोंसले के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी की देवगांव की संधि होती है और सिंधिया के साथ आप देखेंगे सुरजी अर्जुन गांव की संधि होती है। ए फिर आप देखेंगे कि 1804 में जसवंत राव होलकर के साथ युद्ध में कर्नल मॉनसन पराजित होते हैं और बादशाह शाह आलम द्वितीय ब्रिटिश संरक्षण के अधीन आ जाते हैं।
1805 में अंग्रेजों का भरतपुर का घेरा असफल होता है। लॉर्ड वेलेजली को इंग्लैंड वापस बुलाया जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु होती है, होलकर के साथ इनकी संधि होती है 1805 में। 1805 से 7 के बीच जॉर्ज सर जॉर्ज बालो बंगाल का गवर्नर बनता है, गवर्नर जनरल। 1806 में आप देखेंगे अकबर द्वितीय शाह आलम द्वितीय का उत्तराधिकारी बना, बेलूर सैनिक विद्रोह होता है, बेल्लौर सैनिक विद्रोह इसी समय। 1807 से 1813 के बीच लॉर्ड मिंटो प्रथम बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है। 1807 से 8 में आप देखें नेपोलियन की भारत पर संयुक्त फ्रांसीसी रूसी अभियान योजना। 1808 में आप देखेंगे मेलकम के नेतृत्व में फारस और एल्फिंस्टन के नेतृत्व में काबुल के लिए अंग्रेज दूत मंडल भेजा जाता है। 1809 में आप देखेंगे अंग्रेजों और रंजीत सिंह के बीच अमृतसर की संधि होती है 25 अप्रैल को, और सतलज के पूर्व की पंजाबी रियासत अंग्रेजों के संरक्षण में और रंजीत सिंह शासक स्वीकृत किए जाते हैं। 1809 से 11 में रंजीत सिंह का कांगड़ा पर कब्जा होता है। 1813 से 23 में लॉर्ड हेस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है, गवर्नर जनरल। 1813 में आप देखेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी का चार्टर नवीनीकृत शिक्षा पर सालाना एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान होता है। 1814 में आप देखेंगे से 16 के बीच नेपाल का युद्ध होता है, गोरखा कम, का तथा कंपनी के बीच संगौली की संधि होती है ये 1816 में। फिर आप देखेंगे कि आपका 1815 में राम मोहन राय, राय द्वारा आत्मीय सभा की स्थापना होती है, वाटरलू का युद्ध होता है। 1817 में आप देखेंगे कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना होती है, डेविड हेयर और राम मोहन राय द्वारा इसकी स्थापना होती है। 1817 से 18 में से, से रामपुर ईसाई मिशनरी द्वारा भारतीय भाषा बांग्ला में आप देखेंगे समाचार दर्पण नामक का पहला साप्ताहिक प्रकाशित होता है और पेशवा बाजीराव द्वितीय का समर्पण होता है। अठारह से उन्नीस अठारह सौ उन्नीस से सत्ताईस के बीच एल्फिंस्टन बम्बई के गवर्नर बनते हैं। 1819 में आप देखेंगे पेशवा पद की समाप्ति होती है और ब्रिटिश पेंशन भोगी की हैसियत से पेशवा बाजीराव द्वितीय को बैठूर भेज दिया जाता है और राजपूताना के राजाओं के साथ सुरक्षात्मक संधि और तत्ता टोपी का जन्म होता है। 1820 में मुनरो मद्रास का गवर्नर बनता है दक्षिण भारत का। 1881 में पूना में संस्कृत कॉलेज की स्थापना होती है। 1822 में बंबई में नेटिव एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना होती है। कब? 1822 में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा 1822 को भी। अब आते हैं और बंबई समाचार प्रकाशित होता है 1822 में ही। 1823 से 28 के बीच लॉर्ड एम हर्स्ट बंगाल का गवर्नर जनरल नियुक्त होता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और उसके बाद आप देखेंगे क्या होता है आपका, उसके बाद आप देखेंगे कि 1823 में प्रेस ऑर्डिनेंस के विरुद्ध राजा राममोहन राय का ज्ञापन होता है। इसके बाद कार्यवाहक गवर्नर जनरल एडम्स ने मुद्रणालयों के लिए लाइसेंस अनिवार्य किया। 1824 में बैरकपुर में सैनिक विद्रोह होता है अधिक भत्ते की मांग को लेकर। 1824 से 26 के बीच प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध होता है। यांडोब की संधि होती है और अराकान और तैना सरीम ब्रिटिश साम्राज्य में शामिल होते हैं। 1824 से तिरासी के बीच स्वामी दयानंद सरस्वती का जीवन काल रहता है और ये आर्य समाज की स्थापना करते हैं 1875 में। 1825 में प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी दादा भाई नौरोजी का जन्म होता है 4 सितंबर को। 1826 में भरतपुर पर अंग्रेजों का अधिकार होता है। 1827 में पहला बाष्प चालित युद्धपोत इंटरप्राइज मद्रास पहुंचा दक्षिण भारत में। 1828 से 33 के बीच लॉर्ड लॉर्ड विलियम बेंटिंक बंगाल का गवर्नर बनता है। और आप देखें 1828 में राम मोहन राय द्वारा ब्रह्मा समाज की स्थापना होती है, एकेडमिक एसोसिएशन स्थापित होता है। 1829 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा सती प्रथा गैरकानूनी घोषित होता है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा राजा राम मोहन राय के प्रयास से। 1829 से सैंतीस के बीच बेंटिंक द्वारा ठगों का दमन होता है। 1830 से राजा राम मोहन राय द्वारा इंग्लैंड भ्रमण होता है और धर्म सभा द्वारा कलकत्ता में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने के विरोध में सभा होती है और ईश्वरचंद्र गुप्ता द्वारा बंगाल मासिक संवाद प्रभाकर प्रकाशित होता है। 1831 में मैसूर का राजा पद से हटता है और शासन शासन ब्रिटिश सरकार के हाथों में जाता है और रोपड़ में लॉर्ड विलियम बेंटिक और रंजीत सिंह की भेंट होती है। 1832 में आप देखेंगे असम के जैतिया क्षेत्र पर अंग्रेजों का आधिपत्य होता है। अठारह में आप 1833 में आप देखेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के चार्टर का नवीकरण नवीनीकरण होता है और वैधानिक शक्ति का केंद्रीकरण। बंगाल का गवर्नर जनरल पहली बार भारत के गवर्नर जनरल के नाम से जाने जाने लगा इसमें और भारतीय विधि आयोग की नियुक्ति होती है और ब्रिटेन में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया जाता है। ये 1833 की सभी घटनाएं हैं। चलते हैं आगे हम लोग, अब चलते हैं 1833 से 35 के बीच। लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत का गवर्नर जनरल बनता है। 1834 में कुर्ग पर अंग्रेजों का आधिपत्य होता है। लॉर्ड मैकाले सुप्रीम काउंसिल में पहला विधि सदस्य नियुक्त होता है और सरकार द्वारा चाय बागानों की स्थापना होती है, आगरा प्रांत की स्थापना होती है। 1835 से 36 के बीच सर चार्ल्स मैटकॉफ कार्यकारी गवर्नर जनरल बनता है। और आप देखेंगे 1835 में आप देखेंगे मैटकॉफ द्वारा समाचार पत्रों पर से प्रतिबंध समाप्त होता है। लॉर्ड मैकाले की शिक्षा नीति पर प्रस्ताव आता है और अंग्रेजी फारसी के स्थान पर पहली बार सरकारी भाषा बनती है और कंपनी ने पहली बार अपने सिक्के जारी किए बिना मुगल सम्राट के नाम के। कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना होती है। कलकत्ता के हिंदू कॉलेज में धर्म सभा के तत्वाधान में पश्चिमी ढंग की पहली सार्वजनिक सभा तीस जनवरी को, जिसमें राम कमल सेन ने मांग की थी कि सभी जमींदारों और रैयतों के जीवन के मूलभूत सामाजिक आर्थिक प्रश्नों पर विचार विमर्श करें और मैकाले के सुझाव पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम घोषित किया गया 1835 में। फिर आप देखेंगे 1836 से 42 के बीच लॉर्ड ऑकलैंड गवर्नर जनरल बनता है। अठारह में आप देखेंगे अकबर द्वितीय का उत्तराधिकारी बहादुर शाह द्वितीय जफर गद्दी पर आसीन होता है और महारानी विक्टोरिया गद्दी पर आसीन होती हैं। 1838 में अफगानिस्तान के भू शासक आप देखेंगे कि भूतपूर्व शासक शाह सुजा और रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच त्रिपक्षीय संधि होती है। काबुल कंधार पर अंग्रेजों का अधिकार होता है। और आप देखें कलकत्ता में Calcutta society for acquisition of general knowledge नाम की साप्ताहिक वैचारिक संस्था की स्थापना होती है। और केशव चंद्र सेन का जन्म 19 नवंबर को होता है 1938 में ही। उन्नीस अठारह, माफ करिए, अठारह सौ अड़तीस में ही। अठारह सौ उनतालीस में महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु होती है और कलकत्ता और दिल्ली के बीच जीटी रोड का कार्य आरंभ होता है। अंग्रेजों द्वारा शाह शुजा को काबिल का अमीर बनाया जाता है। लंदन में ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की जाती है। अठारह सौ उनतालीस से आप देखेंगे बयालीस के बीच प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध होता है। 1840 में आप देखेंगे अफगान कबाइलियों का विद्रोह होता है। दोस्त मोहम्मद पद से हटते हैं और मैनचेस्टर में northern central British India society की स्थापना होती है। 1841 में कलकत्ता में देश हितैषिणी सभा की स्थापना होती है तीन अक्टूबर को। ये भी याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे 1841 से 44 के बीच लॉर्ड एलनबरो गवर्नर जनरल बनते हैं। 1842 से आप देखेंगे अफगानिस्तान में अंग्रेजों का, अंग्रेजी सेना का संहार होता है और काबुल पर पुनः आधिपत्य होता है इनका। दोस्त मोहम्मद पुनः अमीर बना और एलनबरो की शिमला घोषणा होती है। अफगानिस्तान से अंग्रेजी सैनिक वापस आते हैं। 1843 में सिंध पर अंग्रेजों का आधिपत्य होता है। दास पिता पर प्रतिबंध लगाया जाता है और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की जाती है। 1844 से 48 के बीच लॉर्ड हार्डिंग गवर्नर जनरल बनता है। 1844 में आप देखेंगे लॉर्ड हार्डिंग द्वारा सरकारी नौकरियों में अंग्रेजी शिक्षित भारतीयों की नियुक्ति देने का निर्णय किया जाता है और कांग्रेस नेता दिनशा एदुलची बाचा का जन्म होता है इसी समय। 1845 से 46 के बीच प्रथम आंग्ल सिख युद्ध सिख में सिख पराजित होते हैं। 1846 में अंग्रेजों और सिखों के बीच लाहौर की संधि होती है। 1847 में रुड़की में प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना होती है और 1848 से छप्पन के बीच लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल बनता है और 1848 में आप देखेंगे सतारा ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित होता है और गोद लेने की पिता पर प्रतिबंध होता है। बंबई में students literary and scientific society की स्थापना होती है।
और 1848 से उनचास के बीच दूसरे आंग्ल सिख युद्ध में सिख पराजित होते हैं। अठारह सौ उनसठ में आप उनचास में पंजाब में जैतपुरा और संभलपुर का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय होता है और कलकत्ता में बेथुन द्वारा पहली कन्या पाठशाला की स्थापना होती है और डलहौजी द्वारा मुगल राजवंश की समाप्ति पर विचार होता है। 1850 आता है, सिक्किम का एक भाग अंग्रेजों अंग्रेजों के कब्जे में आता है। अठारह सौ इक्यावन में कलकत्ता में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना होती है। अठारह सौ बावन में आप देखेंगे द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध वर्तमान यांगून और पेगू पर अधिपत्य और भूतपूर्व पेशवा बाजीराव द्वितीय की मृत्यु होती है और उनकी पेंशन समाप्त होती है और पूना में दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना होती है और निजाम द्वारा बरार अंग्रेजों को समर्पित होता है और कंपनी के चार्टर का नवीनीकरण और पहली बार आईसीएस भारतीय प्रशासनिक सेवा परीक्षा प्रारंभ होती है और सस्ती डाक सेवा भी प्रारंभ होती है ये। फिर अठारह सौ तिरपन में बम्बई से थाने की तक पहली रेल लाइन का उद्घाटन होता है। कलकत्ता से प्रथम तार का उद्घाटन होता है। ये अठारह सौ तिरपन की घटना है, ठीक है। फिर आप देखेंगे क्या, बंगाल में नील विद्रोह होता है, ये अठारह सौ चौवन की बात है। कब की बात है? अठारह सौ चौवन की। अठारह सौ पचपन में आप देखेंगे संथाल विद्रोह होता है, पटसन उद्योग की शुरुआत होती है। कलकत्ता में अंजुमन इस्लामिया या मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना होती है छह मई को। अठारह सौ छप्पन में अवध ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित हो जाता है और भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित होता है और बंगाल विधान परिषद द्वारा हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम भी पारित होता है और यूरोप में क्रीमिया युद्ध समाप्त होता है और भारतीय सैनिकों को इनफील्ड राइफल और चर्बीयुक्त कारतूस प्रयोग करने के लिए दिए जाते हैं और कलकत्ता में इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना होती है। ये सभी अठारह सौ छप्पन में घटनाएँ होती हैं। अठारह सौ छप्पन से बासठ के बीच लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल बनकर आता है। अठारह सौ सत्तावन में आप देखते हैं कि कलकत्ता, बंबई और मद्रास विश्वविद्यालयों की स्थापना होती है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है। केशव चंद्र सेन ब्रह्मा समाज में शामिल होते हैं और मंगल पांडे द्वारा लेफ्टिनेंट बाग की आप देखिए गोली मारकर हत्या कर दी जाती है और यहीं से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। उसके बाद अठारह सौ अंठावन में आप देखें भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश सरकार के हाथों में चला जाता है और महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र आता है और लॉर्ड कैनिंग को वायसराय की एक अतिरिक्त उपाधि दी जाती है और उसके बाद गवर्नर जनरल के साथ वायसराय का भी प्रयोग प्रारंभ होता है। और समाज सुधारक डी के कर्वे का जन्म होता है अठारह अप्रैल को। जगदीश चंद्र बोस का जन्म होता है तीस नवंबर को। लखनऊ पर अंग्रेजों का पुनः अधिकार होता है, ये अठारह सौ अंठावन की घटना है। अठारह सौ उनसठ गोद प्रथा की समाप्ति की घोषणा रद्द होती है और बंगाल में नील विद्रोह होता है। कस्तूरी गंगा अयंगर का जन्म पंद्रह दिसंबर को होता है। जेम्स विल्सन सुप्रीम काउंसिल का प्रथम वित्त सदस्य बनता है।
और आय द्वारा आयकर भी लागू होता है, कागज के नोट भी जारी होते हैं। अठारह सौ इकसठ में भारतीय परिषद अधिनियम और भारतीय हाईकोर्ट्स अधिनियम लागू होते हैं। Archaeological survey of India ASI का गठन होता है। दीनबंधु मित्र का नाटक नील दर्पण प्रकाशित होता है और रविन्द्रनाथ ठाकुर का जन्म होता है। अठारह सौ बासठ में सदन न्यायालय द्वारा उच्च न्यायालयों के साथ एकीकृत भारतीय दंड संहिता लागू होती है। इसी दिन, इसी समय, इसी अठारह सौ बासठ तिरसठ में लॉर्ड एल्गिन प्रथम का वायसराय काल होता है और अठारह सौ तिरसठ में कलकत्ता में अब्दुल लतीफ़ की प्रेरणा से मोहम्मडन, मोहम्मडन ए एसोसिएशन की स्थापना होती है, पटना कॉलेज की स्थापना होती है। अठारह सौ तिरसठ से उन्नीस सौ दो के बीच स्वामी विवेकानंद का जीवन काल होता है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग, समझ रहे हो। और इसके बाद आप देखेंगे अठारह सौ चौंसठ से उनहत्तर के बीच सर जॉन लॉरेंस वायसराय बनता है। अठारह सौ चौंसठ में सैयद अहमद द्वारा मोहम्मडन साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना होती है। मद्रास में ब्रह्मा समाज की प्रेरणा से समान उद्देश्य वाली संस्थाएं प्रकाश स्थापित होती हैं। और बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा दुर्गेश नंदिनी उपन्यास की रचना होती है दक्षिण भारत में। ये अठारह सौ पैंसठ में यूरोप के साथ दूरसंचार व्यवस्था का उद्घाटन होता है। उड़ीसा में आप देखिए दुर्भिक्ष यानी कि अकाल पड़ता है। अठारह सौ छियासठ में केशव चंद्र सेन द्वारा भारतीय ब्रह्मा समाज की स्थापना होती है और गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म होता है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना होती है, बाद में लंदन इंडिया सोसाइटी का इसमें विलय होता है। फिर आप देखेंगे अठारह सौ सड़सठ में ब्रह्मा समाज की प्रेरणा से बम्बई में प्रार्थना समाज की स्थापना होती है। नवगोपाल मित्र द्वारा कलकत्ता में स्वदेशी वस्तुओं के प्रचार के लिए वार्षिक मेले का उद्घाटन होता है। आयकर पुनः लागू किए जाने का विरोध होता है और पुनः सार्वजनिक सभा स्थापित होती है। अठारह सौ अड़सठ में अंबाला से दिल्ली तक रेलवे लाइन का उद्घाटन होता है और शिशिर कुमार घोष द्वारा अमृत बाजार पत्रिका प्रकाशित होती है। भारत का प्रथम संध्या समाचार पत्र मद्रास मेल भी प्रकाशित होता है। और अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर के बीच लॉर्ड मेयो का वायसराय काल आता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि अठारह सौ उनहत्तर में ड्यूक, ड्यूक ऑफ एडिनबरा की भारत यात्रा होती है और सुएज नहर का उद्घाटन होता है। महात्मा गांधी का जन्म होता है और ठक्कर बापा का जन्म होता है। दो अक्टूबर को गांधी जी भी जन्म लेते हैं इसी समय। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। ठीक है, और इसके बाद आप देखेंगे अठारह सौ सत्तर आता है, मेयो का प्रांतीय बंदोबस्त, लाल सागर टेलीग्राफ की शुरुआत, देशबंधु चितरंजन दास का जन्म पाँच नवंबर को, महादेव गोविंद रानाडे का भी जन्म होता है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग।
फिर उसके बाद क्या होता है बताइए। इसके बाद आप देखेंगे अठारह सौ बहत्तर आता है और कूका विद्रोह होता है, लॉर्ड मेयो की हत्या होती है पोर्ट ब्लेयर में, आनंद मोहन बोस द्वारा लंदन में इंडियन सोसाइटी की स्थापना होती है और जनगणना प्रारंभ होती है अठारह सौ बहत्तर में। ठीक है, पहली बार ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर के बीच लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक ए वायसराय बनता है और अठारह सौ तिहत्तर से लाहौर में स्वदेशी वस्तुओं के प्रचार के लिए स्वदेशी सभा स्थापित होती है। अठारह सौ चौहत्तर में बिहार में दुर्भिक्ष पड़ता है। अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना होती है। प्रिंस ऑफ वेल्स एडवर्ड की भारत यात्रा होती है। सैयद अहमद खान, सैयद अहमद खान मोहम्मडन, मोहम्मडन आप देखेंगे एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अलीगढ़ की स्थापना होती है इनके द्वारा। अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना होती है और अमेरिका में थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना होती है। कलकत्ता में इंडियन इंडिया लीग की स्थापना होती है। और अठारह सौ छिहत्तर आता है, फिर छिहत्तर से अस्सी के बीच लॉर्ड लिटन प्रथम का वायसराय होता है, बनता है। और अठारह सौ छिहत्तर से कलकत्ता में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना होती है। आईसीएस भारतीय प्रशासनिक सेवा परीक्षा में शामिल होने के लिए आयु सीमा में कटौती होती है। अठारह सौ सतहत्तर लॉर्ड लिटन का दिल्ली दरबार होता है। महारानी विक्टोरिया भारत की सम्राज्ञी घोषित होती हैं। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा दिल्ली में दिल्ली दरबार के अवसर पर पहली नेटिव प्रेस एसोसिएशन की स्थापना होती है। वे इसके स्वयं सचिव बनते हैं। आईसीएस की परीक्षा लंदन के साथ साथ भारत में भी आयोजित किए जाने की मांग होती है। और सैयद अमीर अली ने नेशनल मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना की। फिर आप देखिए अठारह सौ अठहत्तर आता है, लिटन का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू होता है। दूसरा अफगान युद्ध आरंभ होता है। कलकत्ता में भारतीय पत्रकारों की नेटिव प्रेस कॉन्फ्रेंस का पहला सम्मेलन होता है और साधारण ब्रह्मा समाज की साधारण ब्रह्मा समाज की स्थापना होती है। अठारह सौ उन्यासी अड़ियार मद्रास में मैडम ब्लावस्की रूस सी और कर्नल अल्कॉट अमेरिका द्वारा थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना होती है। वो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी का जन्म सात सितंबर को होता है और लिटन द्वारा इंग्लैंड से आयातित सूती माल पर आयात कर हटाया जाता है। अठारह सौ अस्सी से चौरासी के बीच दुर्भिक्ष आयोग का अकाल आयोग का एक तरह से स्थापना होती है। अफगानिस्तान के प्रति ब्रिटिश नीति में परिवर्तन होता है। डॉक्टर पट्टाभी सीतारामैया का जन्म होता है चौबीस सितंबर को। अठारह सौ इक्यासी पहला फैक्ट्री अधिनियम आता है। मैसूर राज्य उसके मूल शासकों को सौंपा जाता है। टीवी ट्यूब यून केसरी और मराठा का प्रकाशन भी इसी समय होता है आपका, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट निरस्त होता है, अठारह सौ बयासी की घटना है ये।
ठीक है, और आप देखेंगे हंटर आयोग आता है, भारतीय शिक्षा आयोग, पंजाब विश्वविद्यालय की स्थापना, सूरत में प्रजा हितवर्धक सभा का गठन और पुरुषोत्तम दास टंडन का जन्म होता है आज, ठीक है, अठारह सौ बयासी में। और अठारह सौ तिरासी की घटनाएं देखिए, एल्बर्ट बिल गवर्नर जनरल की विधान परिषद में प्रस्तुत किया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय, आप देखेंगे सम्मेलन, भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन होता है, तो ये भी याद रखिएगा। और लॉर्ड डफरिन वायसराय बनता है अठारह सौ चौरासी से, ये कब की बात है, अठासी के बीच की बात है, ठीक है, तो ये भी होता है काम। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आप देखेंगे फिर क्या आता है। अठारह सौ चौरासी में केशव सेन, केशव चंद्र सेन की डेथ होती है आठ जनवरी को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म होता है तीन दिसंबर को अठारह सौ चौरासी में। मद्रास में महाजन सभा की स्थापना होती है दक्षिण भारत में। अठारह सौ पचासी आता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, सबसे महत्वपूर्ण घटना। और आप देखेंगे अधिवेशन बंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत स्कूल में होता है। बंगाल टेनेंसी एक्ट पारित होता है, बंगाल स्थानीय स्वशासन अधिनियम पारित होता है, आंग्ल बर्मा युद्ध होता है और बंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना होती है। फिर आप देखेंगे अठारह सौ छियासी आता है, उत्तरी बर्मा का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय होता है, अफगानिस्तान की उत्तरी सीमा का निर्धारण होता है, रामकृष्ण परमहंस की मृत्यु होती है और कांग्रेस के अधिवेशन में पंजाब के प्रतिनिधि लाला मुरलीधर का हिंदी में भाषण होता है। कांग्रेस के मंच से हिंदी में यह पहला भाषण था अठारह सौ छियासी में। अठारह सौ सतासी में महारानी विक्टोरिया के शासनकाल की स्वर्ण जयंती होती है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना होती है और शिवनारायण अग्निहोत्री द्वारा देव समाज की स्थापना होती है। अठारह सौ अट्ठासी कर्नल थियोडोर बैंक द्वारा यूनाइटेड इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन की स्थापना होती है। अठारह सौ अट्ठासी चौरानवे की भी लॉर्ड लैंसडाउन वायसराय बनता है। और अठारह सौ नवासी में आप देखें प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत की दूसरी यात्रा होती है। जमनालाल बजाज, खुदीराम बोस और जवाहरलाल नेहरू का जन्म होता है इस दिन। अठारह सौ इक्यानवे अठारह सौ इक्यानवे में आप देखेंगे द्वितीय फैक्ट्री अधिनियम आता है और सहवास वर्ष अधिनियम एज ऑफ कॉन्सेंट एक्ट और मणिपुर में विद्रोह, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म चौदह अप्रैल को होता है। अठारह सौ बानवे में भारतीय परिषद अधिनियम आता है, चुनाव की प्रणाली निर्धारित होती है। अठारह सौ बानवे में एनी बेसेंट का भारत आगमन होता है और स्वामी विवेकानंद शिका, शिकागो सम्मेलन में के लिए अमेरिका जाते हैं। और आप देखिए कि यहीं से दुनिया भर में आए थे चर्चा में। अठारह सौ चौरानवे में नटाल दक्षिण अफ्रीका में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, कांग्रेस के लाहौर अठारह सौ तिरानवे में अधिवेशन से प्रभावित होकर। अठारह सौ चौरानवे से निन्यानवे के बीच लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का वायसराय काल आता है। अठारह सौ छियानवे में बम्बई में प्लेग फैलता है, तो ये भी घटना घटती है।
ये अठारह सौ संतानवे देख लीजिए। अठारह सौ संतानवे में आप देखें भारतीय शिक्षा सेवा का गठन होता है। सुभाष चंद्र बोस साहब का जन्म होता है। लोकमान्य तिलक को शिवाजी से संबोधित देश की भक्ति के पद लिखने के आरोप में अठारह साल की कड़ी कैद होती है। अठारह सौ अंठानवे में प्रार्थना समाज बम्बई द्वारा एक दलित वर्ग मिशन प्रारंभ होता है। अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच के बीच लॉर्ड कर्जन वायसराय बनता है। उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ में आप देखेंगे भूमि स्वामित्व परिषद अधिनियम आता है और दुर्भिक्ष आयोग आता है और कांग्रेस के मंच से पहली बार महिला श्रीमती कादम्बरी गांगुली का भाषण होता है। उन्नीस सौ एक, एक में महारानी विक्टोरिया की मृत्यु होती है। एडवर्ड सप्तम सिंहासन रूढ़ होते हैं। उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत का गठन होता है। उन्नीस सौ चार में आप देखें कोऑपरेटिव सोसाइटी अधिनियम आता है। पुरातत्व विभाग की स्थापना होती है। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आता है और जतीन्द्र दास का जन्म होता है। उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन होता है। लॉर्ड मार्ले भारतीय मामलों के सचिव नियुक्त होते हैं। उन्नीस सौ पाँच में ही तो बंगाल विभाजन हुआ था, आपको पता भी होगा, आप तो पढ़े लिखे हैं ना, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ दस के बीच लॉर्ड मिंटो द्वितीय का वायसराय काल रहता है। उन्नीस सौ छह में आप देखें कांग्रेस कलकत्ता अधिवेशन मंच से दादा भाई नौरोजी द्वारा स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया। ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना होती है उन्नीस सौ छह में ही। उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस विभाजित होती है। एनी बेसेंट थियोसोफिकल सोसाइटी की अध्यक्ष बनती है। टाटा इस्पात कारखाने के से इस्पात का उत्पादन होता है। उन्नीस सौ आठ में आप देखें समाचार पत्र अधिनियम आता है। खुदीराम बोस को फांसी दी जाती है और तिलक पर राजद्रोह का मुकदमा लगाया जाता है। उन्नीस सौ नौ में आप देखेंगे कि मार्ले मिंटो सुधार होता है। भारतीय परिषद अधिनियम पारित होता है। वायसराय की कार्यकारी परिषद में प्रथम भारतीय एच पी सिन्हा की नियुक्ति होती है और मदन लाल ढींगरा द्वारा लंदन में कर्जन वायली की हत्या की जाती है। दक्षिण अफ्रीका जाते हुए जहाज पर गांधी जी ने तीस हजार शब्दों तीस हजार शब्दों की हिंदी स्वराज नामक पुस्तक लिखी थी। और आप देखें उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ सोलह के बीच लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का वायसराय का काल आता है। उन्नीस सौ दस में आप देखें एडवर्ड तृतीय की मृत्यु होती है। जॉर्ज पंचम सिंहासन रूढ़ होते हैं। उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली द्वितीय दिल्ली दरबार होता है। सम्राट जॉर्ज पंचम की भारत यात्रा होती है। बंगाल विभाजन रद्द होता है। राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा होती है। उन्नीस सौ ग्यारह में आप देखिए घोषणा हुई थी, ये आप लोगों को क्लियर मालूम होना चाहिए, ठीक है। और ये पहुंची उन्नीस सौ बारह में थी, ये भी आप लोग। उन्नीस सौ बारह में आप देखिए राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई और दिल्ली प्रांत का गठन होता है। लॉर्ड हार्डिंग दिल्ली में बम विस्फोट में घायल होता है और जवाहरलाल नेहरू पहली बार कांग्रेस अधिवेशन बांकीपुर में उपस्थित होते हैं और एलिंगस्टन कमीशन का गठन होता है। अबुल कलाम आज़ाद आप देखेंगे द्वारा अल हिलाल अखबार विकसित होता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा उन्नीस सौ बारह की घटना है।
उन्नीस सौ तेरह में आप देखें रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिलता है और फिरोज शाह मेहता द्वारा द बम्बई क्रॉनिकल की शुरुआत होती है और सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी का गठन होता है। 1914 से आप देखेंगे 1914 में तिलक मांडली जेल से रिहा होते हैं। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना होती है। पनामा नहर की शुरुआत होती है। एनी बेसेंट द्वारा न्यू india विकसित होता है। और 1914 से 18 के बीच प्रथम विश्व युद्ध होता है और ब्रिटेन द्वारा तुर्की के विरुद्ध हमला होता है। 1915 में आप देखें भारतीय सुरक्षा अधिनियम आता है। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटते हैं और अहमदाबाद में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना होती है। गोपाल कृष्ण गोखले की डेथ होती है। एनी बेसेंट द्वारा होम रूल लीग की गठन की जाती है की घोषणा 25 सितंबर को। 1916 में लोकमान्य तिलक द्वारा होम रूल लीग की स्थापना की जाती है 26 अप्रैल को। कांग्रेस मुस्लिम लीग के बीच समझौता होता है, लखनऊ समझौता। पूना में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना होती है और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। दादा भाई नौरोजी का की डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, निधन। 1916 से 21 के बीच लॉर्ड चेम्सफोर्ड का वायसराय काल होता है और 1917 में मॉन्टेग्यू भारत मंत्री नियुक्त होता है और उनकी भारत यात्रा होती है। कांग्रेस और मुस्लिम लीग की बम्बई में पहली संयुक्त बैठक होती है। मॉन्टेग्यू घोषणा होती है। भारत में स्वायत्त शासी संस्थाओं का क्रमिक विकास और उत्तरदायी सरकार की स्थापना होती है। गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह प्रारंभ होता है और होम रूल आंदोलन के सिलसिले में एनी बेसेंट बंदी बंदियों और शिक्षा से संबंधित सैडलर आयोग की नियुक्ति होती है। रॉलेट एक्ट कमेटी का गठन होता है। ये 1917 की घटनाएँ हो गई, देख लीजिए। फिर 1918 आता है। कब? 1918 आ जाता है आपका। और आप देखेंगे कि रॉलेट एक्ट रिपोर्ट और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार प्रकाशित होता है। सेना में अफसरों के पद पर नियुक्ति के लिए भारतीय अर्ध घोषित होते हैं। रास बिहारी बोस की अध्यक्षता में बंगीय बंगीय सब जनसभा की स्थापना होती है। सुरेंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में बम्बई में बम्बई में ऑल india मॉडरेट कॉन्फ्रेंस आयोजित होती है। गांधी जी के द्वारा अहमदाबाद में कपड़ा मजदूर की मांग के समर्थन में सत्याग्रह के रूप में पहली बार भूख हड़ताल होती है और Surendra Nath Banerjee national liberal league के अध्यक्ष बनते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार पारित होता है, रॉलेट एक्ट पारित होता है, जलियांवाला बाग नरसंहार होता है, खिलाफत कमेटी की स्थापना होती है, रविन्द्रनाथ ठाकुर द्वारा सर की उपाधि वापस की जाती है, बम्बई में मिल मजदूरों की पहला सम्मेलन होता है, एनी बेसेंट की अध्यक्षता में दिल्ली में पहला अखिल भारतीय महिला सम्मेलन आयोजित होता है, इलाहाबाद में लीडर समाचार पत्र के कार्यालय में उत्तर प्रदेश लिबरेशन लिबरे लिबरेलिस लिबरेशन एसोसिएशन की स्थापना होती थी। अफगान युद्ध होता है। भारतीय सरकार अधिनियम 1919 पारित होता है। एक बात और आपको बता दूं कि इस तरह की घटनाएं, ये सभी घटनाएं पीछे आप लोग पढ़ चुके हैं, तो ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना है, आराम से पढ़िएगा, ठीक है। 1920 आता है, खिलाफत और आप देखेंगे तथा असहयोग आंदोलन आरंभ होता है। गांधी जी द्वारा बोअर युद्ध में मिला केसर हिंद पदक वापस कर दिया जाता है। लॉर्ड सिन्हा बिहार उड़ीसा के गवर्नर बनते हैं और कांग्रेस का नेतृत्व गांधी जी के हाथों में आता है। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना होती है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। तिलक की मृत्यु होती है। हंटर समिति की रिपोर्ट प्रकाशित होती है इसी दिन। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इसमें क्वेश्चंस पूछा जा सकता है आपसे। और फिर आप देखेंगे 1921 से 26 के बीच लॉर्ड रीडिंग का रिपोर्ट, ये वायसराय का काल रहता है। फिर 1921 में आप देखिए प्रिंस ऑफ वेल्स एडवर्ड की भारत यात्रा होती है। चैम्स ऑफ प्रिंसेस की स्थापना होती है। विजयवाड़ा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी सम्मेलन में तिलक स्वराज कोष के लिए एक करोड़ रुपए एकत्रित करने का निर्णय होता है। और एक अप्रैल को ए दिल्ली अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रस्ताव पारित होता है चार नवंबर को। मोपला विद्रोह होता है बीस नवंबर को। गुरुद्वारा सुधार आंदोलन बोलपुर पश्चिम बंगाल में में विश्व भारती शांति निकेतन विश्वविद्यालय की स्थापना होती है। हड़प्पा में उत्खनन प्रारंभ होता है और भारत सरकार अधिनियम 1919 लागू होता है। फिर आप देखेंगे कि 1900 कब की बात है अब 1922 कलकत्ता में आप देखेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ होता है 15 जून को। चौरी चौरा कांड हो जाता है 5 फरवरी को और असहयोग आंदोलन वापस ले लिया जाता है। और बारदौली में कांग्रेस कार्य समिति द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने का निर्णय होता है 12 फरवरी को। कांग्रेस द्वारा सामूहिक सविनय अवज्ञा अयोग्य आप देखेंगे कि आंदोलन स्थगित होता है, यानी कि आप देखिए कि 31 दिसंबर को मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास द्वारा स्वराज पार्टी की स्थापना होती है। मॉन्टेग्यू का इस्तीफा होता है, ठीक है। ये 22 की घटना। अब बात आती है 1923 की घटना है। मदन मोहन मालवीय द्वारा इंडियन पार्टी की स्थापना होती है। बंबई में कपड़ा मजदूरों की गिरनी कामगार यूनियन स्थापित होती है। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना होती है। नमक कर कानून पारित होता है। सेना की कुछ बटालियों की बटालियनों की कमान का भारतीकरण होता है। प्रफुल्ल चंद द्वारा अहमदाबाद में गुजरात विद्यापीठ की आधारशिला होती है। कमाल पाशा द्वारा तुर्की को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित करने से खिलाफत आंदोलन स्वतः समाप्त हो जाता है। स्वराज्यों का परिषदों में प्रवेश होता है। 1924 में कानपुर कॉन्फ्रेंसी केस होता है। गांधी जी पहली बार व अंतिम बार कांग्रेस अध्यक्ष बनते हैं बेलगांव अधिवेशन में।
और 1925 अखिल भारतीय दलित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना होती है, ठीक है। और अंतर विद्यालय बोर्ड गठित होता है। और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की कार्यकारिणी कार्यवाहियों के लिए हिंदुस्तानी भाषा की स्वीकृति 26 दिसंबर को दी जाती है। सिख गुरुद्वारा प्रबंधन समिति बनती है और चितरंजन दास चितरंजन दास की डेथ होती है। विट्ठल भाई पटेल विधानसभा में पृथक प्रथम भारतीय अध्यक्ष बनते हैं। शांति निकेतन में गांधी जी और रविन्द्रनाथ ठाकुर में सामाजिक समस्याओं पर बातचीत होती है तीस मई को। लॉर्ड लिटन द्वितीय स्थापन्न वायसराय बनते हैं, वायसराय। और 1926 से 31 के बीच लॉर्ड इरविन वायसराय बनते हैं। तो ये भी बात है, हो गई आपकी। और आप देखेंगे 1926 में आप लोगों को मालूम होना चाहिए ट्रेड यूनियन एक्ट पारित होता है, रुपये का अवमूल्यन होता है। दिल्ली में ऑल इंडिया प्रोहिबिशन लीग, अखिल भारतीय नशाबंदी लीग की स्थापना होती है इकतीस जनवरी को। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी द्वारा स्वराज पार्टी के सदस्यों को केंद्रीय विधानसभा से त्यागपत्र देने का प्रस्ताव पारित होता है छह मार्च को। गांधी जी द्वारा गुवाहाटी अधिवेशन में स्वाधीनता प्रस्ताव का विरोध किया जाता है छब्बीस दिसंबर को। और 1927 आ जाता है, साइमन कमीशन की नियुक्ति होती है, भारतीय नौसेना अधिनियम आता है, कांग्रेस के मद्रास अधिवेशन में स्वतंत्रता के लिए लक्ष्य की घोषणा होती है। पूना में बड़ौदा की महारानी की अध्यक्षता में अखिल भारतीय सम्मेलन आयोजित होता है पाँच जून को। इलाहाबाद में पंडित मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन द्वारा साइमन कमीशन का बहिष्कार करने का निर्णय लिया जाता है ग्यारह दिसंबर को। और आप देखें मुस्लिम लीग का विभाजन उनतीस दिसंबर को होता है। 1928 में आप देखें 1928 में क्या क्या होता है, डॉक्टर अंसारी की अध्यक्षता में सर्वदलीय बहिष्कार सम्मेलन बनारस में आयोजित होता है। साइमन कमीशन के भारत आगमन में तीन फरवरी को हड़ताल का आह्वान होता है पंद्रह जनवरी को। साइमन कमीशन भारत में आता है तीन फरवरी को। नेहरू रिपोर्ट हिंदुस्तान रिपब्लिकन की विभिन्न शाखाओं को संगठित कर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना होती है आठ से नौ दिसंबर। और इसका निर्णय सुखदेव विश्वकर्मा, शिव वर्मा, फंडिन फणींद्रनाथ बोस, भगत सिंह, विजय कुमार सिन्हा और कुंदन लाल विद्यार्थी द्वारा फिरोज शाह कोटला स्टेडियम दिल्ली में एक गुप्त बैठक में लिया गया था।
और चंद्रशेखर आज़ाद बैठक में नहीं थे, परंतु उन्हें एसोसिएशन के सशक्त सशस्त्र विभाग का प्रधान नियुक्त किया गया था। और साइमन कमीशन का विरोध करते समय पुलिस लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय घायल हो गए थे सत्रह नवंबर को। कलकत्ता में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय समाजवादी युवा कांग्रेस का पहला सम्मेलन हुआ था सत्ताईस दिसंबर को। कांग्रेस अधिवेशन में गांधी जी की घोषणा, यदि आप मेरे साथ सहयोग करें तो ईमानदारी और तथा बुद्धिमत्ता से काम करें तो साल भर में स्वराज मिल जाएगा, इकतीस दिसंबर को ये कहा गया था। और कांग्रेस अधिवेशन में डोमिनियन स्टेटस के पक्ष में प्रस्ताव पारित किया गया था। सुभाष चंद्र बोस का पूर्ण स्वाधीनता प्रस्ताव आदि के हुआ था। इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना हुई, किसी के लिए शाही आयोग की नियुक्ति हुई। ये उन्नीस, आप देखेंगे उन्नीस उन्नीस सौ अट्ठाईस की घटना है। अब बात करते हैं हम लोग कब उन्नीस सौ उनतीस में आते हैं। इलाहाबाद में अबुल कलाम आज़ाद की अध्यक्षता में अखिल भारतीय मुस्लिम सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना होती। इससे पहले राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी मुसलमान नेता सैयद अहमद बरेलवी और यूसुफ मोहम्मद अली द्वारा कांग्रेस मुस्लिम पार्टी की स्थापना हुई थी सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई को। और उसके बाद आप देखेंगे कि केंद्रीय असेंबली में भगत सिंह और बटुकेशन बटुकेश्वर दत्त द्वारा बम फेंका गया था आठ अप्रैल को। और कृषि शोध परिषद का गठन किया गया। मेरठ में मेरठ में आप देखेंगे कि षड्यंत्र के अभियुक्तों पर मुकदमा आरंभ हुआ। लाहौर षड्यंत्र के अभियुक्त जतिन दास की चौंसठ दिनों की भूख हड़ताल के बाद मृत्यु हो गई थी। और एक सौ छियासठ दिन की भूख हड़ताल के बाद रंगून जेल में फूंजी बिजाजा बिजाजा अब देखेंगे बिजाजा की मृत्यु होती है और लॉर्ड इरविन की घोषणा होती है और भारत को संवैधानिक प्रगति का लक्ष्य औपचारिक राज्य की स्थापना इकतीस अक्टूबर को होते हैं। लाहौर में कांग्रेस के चवालीसवें अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में स्वराज्य का प्रस्ताव पारित होता है उनतीस दिसंबर को। इकतीस दिसंबर की मध्यरात्रि के समय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रावी तट पर तिरंगा फहराया था। अब उन्नीस सौ तीस आ जाता है।
उन्नीस सौ तीस 1930 में जवाहरलाल नेहरू द्वारा 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया गया, 7 जनवरी को ये। और हिंदुस्तान रिपब्लिकन सोसाइटी द्वारा बम का दर्शन नामक पर्ची प्रकाशित की गई 2 फरवरी, ये 2 फरवरी को, ठीक है। अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन नमक का कार्यक्रम स्वीकृत किया गया 19 फरवरी को ये। और आप देखेंगे दा-, दांडी यात्रा आरंभ हुई 12 मार्च से और नमक कानून तोड़ा गया आप देखेंगे 6 अप्रैल को। 28 मार्च को आनंद भवन देश को समर्पित किया गया और 11 अप्रैल को स्वराज भवन के रूप में नामकरण हुआ। सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता नगर निगम के मेयर निर्वाचित हुए 22 अगस्त को। ये 1930 की घटना है। सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला और प्रथम गोलमेज सम्मेलन लंदन में हुआ। कांग्रेस कार्य समिति गैर कानूनी घोषित की गई 25 अगस्त को ये। फिर आप देखेंगे 1931 से 36 के बीच वायसराय लॉर्ड विलिंगटन का वायसराय काल होता है। और 1931 में आप देखें कांग्रेस कार्य समिति पर से प्रतिबंध हटा 26 जनवरी को। लखनऊ में मोतीलाल नेहरू का की डेथ होती है 5 फरवरी को। और इलाहाबाद में पुलिस मुठभेड़ में चंद्रशेखर आजाद की मृत्यु होती है 27 फरवरी को। गांधी इरविन समझौता होता है मार्च में। लाहौर में रावी तट के तट पर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी जाती है 23 मार्च को। शोक स्वरूप गांधी जी को कराची अधिवेशन में युवा क्रांतिकारियों द्वारा काले फूल भेंट किए गए 31 मार्च को। और अभी भी आप देखिए आरोप लगता रहता है कि गांधी जी ने इनकी जान नहीं बचाई थी, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की। बम्बई कांग्रेस हाउस में सरोजिनी नायडू द्वारा राष्ट्रीय झंडा दिवस का उद्घाटन किया गया 26 अप्रैल। कांग्रेस कार्य समिति की ओर से गांधी जी को गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व नियुक्त किया गया। और आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस की तरफ से दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया गया था केवल। गांधी जी द्वारा प्रस्तावित चरखा युक्त झंडा राष्ट्रीय कांग्रेस का ध्वज बना 1 अगस्त को। संयुक्त प्रांत में लगान रोको आंदोलन 11 दिसंबर को हुआ। रॉयल लेबर कमीशन की रिपोर्ट प्रकाशित हुई। ये आप लोग 1931 की घटनाएं हो गई। 1932 में आप देखेंगे सरकार द्वारा प्रस्तावित संवैधानिक शासन सुधारों पर श्वेत पत्र प्रकाशित हुआ। और आप देखेंगे इसी समय मेरठ षड्यंत्र केस के 27 अभियुक्तों को सजा हुई 26 जनवरी को। गांधी जी ने के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ हुआ ये 26 जून को। एनी बेसेंट का देहांत होता है 20 सितंबर को। और पहली बार आप देखें पाकिस्तान शब्द का प्रयोग होता है। और गांधी जी द्वारा साप्ताहिक हरिजन की शुरुआत होती है। रैमजे मैकडोनल्ड द्वारा 16 अगस्त को सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा होती है। और 24 सितंबर को गांधी जी और अंबेडकर के मध्य पूना समझौता होता है। फिर आप देखेंगे 1934 आता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस होता है और पटना में आचार्य नरेंद्र देव की अध्यक्षता में कांग्रेस समाजवादी पार्टी के गठन की घोषणा होती है 17 मई को। कांग्रेस चुनाव घोषणा पत्र प्रकाशित होता है 14 जून को। गांधी जी कुछ समय के लिए कांग्रेस से अलग होते हैं 17 सितंबर को। बंबई में संपूर्णानंद की अध्यक्षता में अखिल भारतीय कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का अनौपचारिक उद्घाटन होता है 21 अक्टूबर को। उत्तर भारत में भारी भूकंप आता है, बिहार में भीषण तबाही देखने को मिलती है।
आप देखेंगे 1935 में आपको देखने को मिलेगा भारत शासन, क्या भारत शासन अधिनियम पारित होता है अगस्त में। भारत ब्रिटेन व्यापार समझौता होता है। और आप देखेंगे कि गांधी जी के साथी और सत्याग्रह आंदोलन में जेल जाने वाले प्रथम व्यक्ति मोहन लाल पांड्या की डेथ होती है 18 मई को। गांधी जी द्वारा मीरा बेन के लिए वर्धा के पास सेवा गांव के आश्रम सेवा आश्रम की स्थापना होती है 22 अक्टूबर को। 1936 से 44 के बीच आप देखेंगे लॉर्ड लिनलिथगो का वायसराय काल होता है। 1936 में आप देखेंगे 1936 में जॉर्ज पंचम की डेथ होती है और सम्राट जॉर्ज पंचम की 21 जनवरी को, और जॉर्ज षष्ठम सम्राट बनता है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी अधिवेशन में कांग्रेस कार्यवाही की भाषा हिंदी भा बनाए जाने संबंधी प्रस्ताव अस्वीकृत होता है। एक अब की बात है 23 अगस्त की, ठीक है, 23 अगस्त को। 1937 में आप देखेंगे संघीय न्यायालय की स्थापना होती है और प्रांतीय स्वशासन का उद्घाटन होता है अप्रैल में। ग्यारह से आप देख ग्यारह में से सात प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडल गठित होता है और मध्य प्रांत में डॉक्टर एन जी खरे द्वारा देश का पहला मंत्रिमंडल गठित होता है 9 जून को। और केंद्रीय विधानसभा में चिंतामणि देशमुख द्वारा प्रस्तुत पत्ती संपत्ति में विधवाओं विधवाओं को उत्तराधिकार दिलाने वाला विधेयक पारित होता है पांच पति की संपत्ति में 5 फरवरी को। गांधी जी के नेतृत्व में आप देखेंगे अखिल भारतीय शिक्षा कॉन्फ्रेंस द्वारा नई शिक्षा नीति का नियोजन किया जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। तो और उसके बाद आप देखेंगे 1938 आता है, सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित होते हैं और वी डी सावरकर हिंदू महासभा के अध्यक्ष निर्वाचित होते हैं। शरद चंद्र चटर्जी और मोहम्मद इकबाल की मृत्यु होती है। उन्नीस सौ उनतालीस आता है, त्रिपुरा अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस अध्यक्ष पर दोबारा निर्वाचित होते हैं। बाद में वो 28 अप्रैल को त्यागपत्र दे देते हैं गांधी जी के विरोध के कारण। बोस द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना होती है 3 मई को। द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ होता है 3 सितंबर को उन्नीस सौ उनतालीस में ही। और विश्व युद्ध में भारत को बिना इजाजत शामिल करने के विरोधा स्वरूप प्रांतीय कांग्रेस मंत्रिमंडलों का त्यागपत्र होता है। और जिन्ना द्वारा कांग्रेस शासन से मुक्ति के लिए 22 दिसंबर को मुक्ति दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया जाता है 8 अक्टूबर को। और 1840 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस अध्यक्ष बनते हैं। और मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में जिन्ना द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक देश की मांग होती है 22 मार्च को। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा गांधी जी का व्यक्तिगत सत्याग्रह स्वीकृत होता है 13 अक्टूबर को। विनोबा भावे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही बने।
1941 देखिए अब, 1941 में जापान द्वारा युद्ध की घोषणा होती है। जिन्ना द्वारा पाकिस्तान की परिकल्पना पर कांग्रेस की स्वीकृति की मांग होती है और सुभाष चंद्र बोस नजरबंद से भागकर कलकत्ता से जर्मनी पहुंच जाते हैं। ये नजरबंद किए गए थे ना। 1942 में आप देखेंगे कि बर्मा में अंग्रेजों का आत्मसमर्पण होता है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बंबई अधिवेशन में अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होता है। देशव्यापी आंदोलन शुरू होता है 8 अगस्त को। 1943 आता है, मुस्लिम लीग ने अपने कराची अधिवेशन में डिवाइड एंड क्विट, बांटो और छोड़ो स्लोगन को पारित किया। 1944 से 47 में लॉर्ड वेवेल का वायसराय काल आता है। 1944 में आप देखेंगे, क्या देखेंगे, असम पर जापानी आक्रमण होता है। लाहौर में प्रमुख अकाली नेता शेर सिंह की घोषणा की देश विभाजन यानी पाकिस्तान की मांग को स्वीकृति दी गई तो सिख भी अलग स्वतंत्र राष्ट्र की मांग करेंगे 1 सितंबर को, ये कहा गया। सी राजगोपालाचारी के सुझाव पर संवैधानिक अड़चन के लिए गांधी जी जिन्ना वार्ता होती है 9 सितंबर को। आजाद हिंद फौज भारत के निकट पहुंचती है, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे 1945 में ब्रिटेन की में लेबर पार्टी की सरकार आती है और द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति होती है, लॉर्ड वेवेल की घोषणा होती है और आज़ाद हिंद फौज का आत्मसमर्पण और उन पर पहली बार मुकदमा होता है। 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आता है। नौसेना विद्रोह 18 फरवरी को होता है। मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त को सीधी कार्रवाई दिवस मनाया और अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर को हुआ और जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री नियुक्त हुए और मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में शामिल हुई 26 अक्टूबर को। और संविधान सभा की पहली बैठक हुई दिसंबर में और कैबिनेट मिशन योजना की घोषणा हुई ये छब्बीस सोलह जून को। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में आप देखेंगे लॉर्ड माउंटबेटन का वायसराय काल था, ये 24 मार्च से। उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या क्या हुआ, ये ब्रिटिश संसद में प्रधानमंत्री क्लीमेंट रिचर्ड इटली द्वारा जून 1948 तक अंग्रेजों को कि भारत छोड़ने के निर्णय की घोषणा हुई 20 फरवरी को। माउंटबेटन द्वारा जून 1948 के स्थान पर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सत्ता हस्तांतरण करने का निर्णय लिया गया 3 जून को। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति द्वारा विभाजन प्रस्ताव पारित हुआ पाँच पंद्रह जून को। ब्रिटिश संसद में भारत पाकिस्तान विभाजित पारित हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। सत्ता हस्तांतरण संबंधी भारतीय भारतीय आप देखेंगे कि स्वाधीनता अधिनियम 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संसद में पेश किया गया और भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को ब्रिटिश संप्रभु सम्राट की ने जुलाई में आप देखेंगे 18 जुलाई को ऐसे स्वीकृति दी। और आप देखेंगे अट्ठारह चौदह अगस्त को पाकिस्तान और 15 अगस्त को आप देखेंगे आपका भारत स्वाधीन हो गया और जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री और लॉर्ड माउंटबेटन गवर्नर जनरल बने। और आप देखेंगे कि तीस उन्नीस सौ अड़तालीस में 30 जनवरी को महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई नाथूराम गोडसे के द्वारा। उन्नीस सौ उनचास में उन्नीस नवंबर उनतीस नवंबर को भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर हुए। 1950 में 26 जनवरी को भारत गणतंत्र बना। 15 दिसंबर को सरदार पटेल की मृत्यु हो जाती है।
और उन्नीस सौ इक्यावन में एक अप्रैल को प्रथम पंचवर्षीय योजना का आरंभ हुआ। उन्नीस सौ बावन में आप देखेंगे प्रथम आम चुनाव हुए। और उन्नीस सौ चौवन में आप देखेंगे बीस अप्रैल को भारत चीन के बीच पंचशील समझौता होता है आपका। और उन्नीस सौ उनसठ में आप देखेंगे राजस्थान के नागौर में पंचायती राज का शुभारंभ होता है दो अक्टूबर को। और उन्नीस सौ इकसठ में गोवा मुक्ति होता है। और उन्नीस सौ बासठ में बीस अक्टूबर को चीन का भारत पर आक्रमण होता है। उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाकिस्तान युद्ध होता है। उन्नीस सौ छियासठ में भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता होता है। ताशकंद शहर में लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु होती है। इस तरह से ये क्लास भी आपकी कंप्लीट हो गई। अब आप लोगों को बताना है, कोई सवाल आपके बच्चे हों, सुझाव हों और आप देखिए सलाह हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। और आप देखिए तमाम सोशल मीडिया साइट से भी आप लोग अपने सुझाव दे सकते हैं, जीमेल से भी सुझाव दे सकते हैं, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, फेसबुक पेज पर आप लोग अपनी बात कह सकते हैं। और नीचे कमेंट पर बड़ा साधारण बात होती है, अच्छी बात होती है तो आप लोग बोल सकते हैं। ठीक है, इस तरह से इतिहास आपका कंप्लीट होता है। प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। आप प्रीलिम्स का अगला सब्जेक्ट हम लोग उठाएंगे, उसे भी कवर करेंगे, एक एक चैप्टर देखेंगे और बहुत ही विस्तार से हम लोग बात करेंगे। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।